गुड मॉर्निंग आज के वीडियो लेक्चर में हम एक प्लांट डिजीज़ का अध्ययन करने जा रहे हैं, जिसका नाम है वाइट रस्ट ऑफ Crucifers. ये आप देख सकते हैं किस प्रकार से आपको पत्ती पर सफ़ेद सफ़ेद धब्बे नज़र आ रहे हैं। यह प्लांट डिजीज़ एल्ब्यूगो कैंडिडा नामक कवक के द्वारा उत्पन्न की जाती है। एल्ब्यूगो को हम सिस्टोपस के नाम से भी जानते हैं। भारतवर्ष में पाया जाने वाला यह रोग काफ़ी विनाश उत्पन्न करता है, डिस्ट्रक्टिव डिजीज़ है तथा क्रूसीफेरी के पादपों को काफ़ी क्षति पहुंचाता है। सरसों, रेडिश, कैबेज तथा टर्निप इत्यादि प्लांट्स इस डिजीज़ के द्वारा ग्रसित होते हैं तथा इकोनॉमिकली यह डिजीज़ इन्हें हानि पहुंचाती है। एल्ब्यूगो कैंडिडा पौधे के समस्त एरियल पार्ट्स को संक्रमित कर देता है। पत्तियों तथा तने पर हमें सफ़ेद रंग के पस्ट्यूल्स या धब्बे नज़र आने शुरू हो जाते हैं। देखते हैं इस रोग को कैसे पहचान सकते हैं, क्या सिम्टम्स हैं इस डिजीज़ के। सबसे पहले तो यह रोग लोकलाइज्ड रूप में अथवा सिस्टेमिक दोनों ही रूपों में पाया जा सकता है। तो पहले इन दोनों टर्म्स का मतलब समझ लेते हैं। लोकलाइज्ड या स्थानीयकृत का अर्थ है कि पादप के किसी विशिष्ट भाग में रोग का संक्रमण पाया जाना। सिस्टेमिक का अर्थ है कि जब यह संक्रमण संपूर्ण प्लांट बॉडी पर फैल जाता है तो इसे सिस्टेमिक सिम्टम के नाम से जाना जाता है। वाइट रस्ट के अंतर्गत सबसे पहले तो सिर्फ पत्तियां ही प्रभावित होती हैं, लेकिन जैसे जैसे इस रोग की उग्रता बढ़ती है वैसे वैसे पत्तियों के साथ ही समस्त प्लांट पार्ट्स भी अफेक्टेड होना शुरू हो जाते हैं। सर्वप्रथम यह रोग एरियल पार्ट्स पे या वायवीय भागों पर ही उत्पन्न होता है, जैसे कि leaves, stems, flowers and fruits इत्यादि पर। शुरुआत में हमें वाइट कलर के धब्बे नज़र आने शुरू होते हैं। यह धब्बे सबसे पहले पत्तियों पर अपीयर होते हैं। जैसे जैसे रोग बढ़ता जाता है वैसे वैसे यह पस्ट्यूल्स या धब्बे धीरे धीरे पत्ती की निचली सतह पर भी फैलने लग जाते हैं और अधिक सीवियर होने की दशा में यह रोग upper surface, lower surface, stem तथा फ्रूट्स एंड फ्लावर्स तक भी फैल जाता है। संक्रमण के पश्चात प्लांट पार्ट्स असामान्य हो जाते हैं, अपसामान्य हो जाते हैं। यह अपसामान्यता हाइपरट्रॉफी, फ्लैशीनेस तथा डिस्टॉर्शन के रूप में सामने आती है। तने फूलकर मोटे एवं मांसल हो जाते हैं तथा इन्फ्लोरेसेंस भी डिस्टॉर्ट हो जाता है, विरूपित हो जाता है।
यह देखिए, इस रोग के शुरू में आपको सरसों की पत्ती पर अथवा मूली की पत्ती पर यह रोग जहाँ पर भी प्रकट होता है, इस प्रकार के सफ़ेद पाउडर नुमा धब्बे नज़र आने शुरू होते हैं। और जैसे जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये धब्बे थोड़ी-थोड़ी दूरी पर स्थित हैं और जैसे जैसे यह डिजीज़ सीवियर होती है, यह धब्बे आपस में मिलते जाते हैं और एक बड़ा एरिया कवर करते जाते हैं। इसके पश्चात यह रोग पुष्पक्रम तक भी पहुँच जाता है तथा सामान्य पुष्पक्रम को डिस्टॉर्टेड अथवा विरूपित कर देता है। पुष्प पत्तीनुमा संरचना प्रदर्शित करने लग जाते हैं। अब हम देखते हैं कि हमें यह सफ़ेद धब्बे नज़र क्यों आते हैं। यह सफ़ेद धब्बे एल्ब्यूगो में कोनिडियम की उपस्थिति के कारण नज़र आते हैं। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान एल्ब्यूगो में कोनिडिया की एक चेन बनती है। चूँकि यह कोनिडिया पत्ती के अंदर ग्रो कर रहा है, तो जैसे जैसे इन कोनिडिया की संख्या बढ़ती है वैसे वैसे यह पत्ती की एपिडर्मिस पर प्रेशर एग्जर्ट करना शुरू करते हैं और दबाव के कारण यह पत्ती पत्ती की जो एपिडर्मिस है वह टूट जाती है और इस एपिडर्मिस के टूटने से यह कोनिडिया पत्ती के बाहर आ जाते हैं और इस प्रकार हमें बाहर की तरफ सफ़ेद धब्बों के रूप में नज़र आने शुरू हो जाते हैं। तो इस प्रकार जैसे जैसे रोग बढ़ता जाता है वैसे वैसे यह धब्बे और बड़े होते जाते हैं तथा स्पष्ट रूप से नज़र आने लगते हैं। यहाँ पर हमने एक टर्म का प्रयोग किया, हाइपरट्रॉफी तथा हाइपरप्लेजिया, अतिवृद्धि तथा अतिवर्धन। यह टर्म्स अक्सर पूछ ली जाती हैं, इनके मध्य अंतर पूछ लिया जाता है अथवा इनकी परिभाषा पूछ ली जाती है। हाइपरट्रॉफी का अर्थ है जब किसी भी पादप अथवा पादप भाग की एबनॉर्मल ग्रोथ होती है तथा इस ग्रोथ का कारण होता है अफेक्टेड सेल्स का एनलार्जमेंट या सेल्स का आकार में बड़ा होना। तो जब एनलार्जमेंट के कारण एबनॉर्मल ग्रोथ है तो इसे हम अतिवृद्धि अथवा हाइपरट्रॉफी के नाम से जानते हैं। इसके विपरीत अगर एबनॉर्मल ग्रोथ का कारण इंक्रीज्ड सेल डिवीज़न है या बढ़े हुए विभाजन के कारण एबनॉर्मल ग्रोथ पाई जाती है तो इसे हाइपरप्लेजिया के नाम से अथवा अतिवर्धन के नाम से जाना जाता है। वाइट रस्ट ऑफ Crucifers में आपको यह दोनों ही फिनोमिना नज़र आएंगे, हाइपरट्रॉफी तथा हाइपरप्लेजिया, और दोनों ही इन्फ्लोरेसेंस में तथा पुष्पों में विरूपण उत्पन्न करते हैं।
अब हम देखते हैं डिजीज़ साइकिल के बारे में कि यह रोग किस प्रकार एक सीज़न से नेक्स्ट सीज़न तक पहुंचता है तथा अपना अस्तित्व बनाए रखता है। वाइट रस्ट एक सॉइल बॉर्न या मृदोड़ डिजीज़ है। सॉइल बॉर्न का अर्थ है कि जो इनोक्यूलम होता है यानी इन्फेक्शन करने में सक्षम पार्ट जो होता है वह सॉइल के अंदर या मिट्टी के अंदर दबा रहता है और अगले सीज़न में पुनः स्वस्थ पादपों को इन्फेक्ट करता है। वाइट रस्ट ऑफ Crucifers में ऊस्पोर्स जो कि अल्ब्यूगो में निषेचन के पश्चात बनने वाली स्ट्रक्चर है, वह प्राथमिक संक्रमण का या प्राइमरी इनोक्यूलम का मुख्य सोर्स है। प्रत्येक वर्ष पिछले साल के पड़े मिट्टी में पड़े इन्हीं ऊस्पोर्स के द्वारा इस डिजीज़ की शुरुआत की जाती है। इसके पश्चात बनने वाले कोनिडिया जो कि वायु में स्प्रेड हो जाते हैं, वह इस डिजीज़ को तेज़ी से फैलाते हैं। ठंडा तथा नम मौसम इस रोग के उत्पन्न होने में तथा विकसित होने में सहायता प्रदान करता है। तो इस प्रकार ऊस्पोर तथा कोनिडिया की सहायता से यह रोग पीढ़ी दर पीढ़ी फैलता रहता है। इस डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए कई मेथड्स काम में लेने होते हैं, जैसे कि क्रॉप रोटेशन। क्रॉप रोटेशन का अर्थ है कि प्रत्येक वर्ष अथवा कुछ वर्षों के पश्चात हम क्रॉप को चेंज कर दें। एक साल कोई और क्रॉप ले लें और अगले साल वापस क्रूसीफेरी के पादपों को ही उगाया जाए। तो इस प्रकार मिट्टी में पड़े ऊस्पोर्स के नष्ट होने की संभावना बढ़ जाती है। इसके अतिरिक्त वीड्स को, खरपतवार को तथा संक्रमित पादपों को नष्ट कर देना चाहिए। केमिकली बॉर्डियक्स मिक्सचर का छिड़काव करने से भी वाइट रस्ट ऑफ क्रूसीफर को नियंत्रित किया जा सकता है। तो इस प्रकार वाइट रस्ट एल्ब्यूगो के द्वारा उत्पन्न होने वाला एक महत्वपूर्ण रोग है जो कि क्रूसीफेरी के पादपों में विनाश का कारण बनता है। धन्यवाद।